अब जो शराब पी के पड़े हैं गांजा पी कर पड़े हैं जो भगवान की सरण में नहीं है जो भगवान की कछाए नहीं सुन रहे हैं इनकी क्या दुरगती होगी इन्हें पता नहीं है इन्हें अभी कुछ भी नहीं पता एक बाद बताएं आज विज्ञान का यूग है यदि सुनामी आती है ना तो विज्ञानिकों को पहले से ही सैटरलाइट से पता चल जाता है कि सुनामी आने वाली है अच्छा सुनामी आ जाएगी फिर पता चले तो नुक्सान हो जाएगा आने के पहले पता चल जाएगी तो लोग सुरक्षित जगह पर चले जाएगे तो सुनामी आने के पहले पता चल जाना सही है ना हाँ तो ये जो शराब पीने वाले हैं पराई औरत पराई पुरुष के चकर में पड़े भोग विलास में निंदा चूली करने वाले लोग इ जब इनका हिसाब होने को आएगा तो ये रौएंगे माथा पकड़के हम बता रहे हैं कि सुनामी आने वाली है दुखों की यदि तुम भगवान की शर्ण में नहीं आए तो आभी भी समय है दूर हो जाओ सुनामी आने वाली है तो समुत्र का किनारा खाली कर दो सुनामी दुखों की आने वाली अभी भी सुधर जाओ निंदा चुगली पराई इस्त्री पराई पुरुस्य मन हर बुरे काम छोड़कर और भगवान की शर्ण में आ जाओ तो बचना ठीक संभव है वरना ये सुनामी तुमारे बाप दादे याद दिला देगी छटी का दूद याद आएगा इसलिए सावधान कर रहे हैं हो जाओ सावधान करमों का दन्द भोगना पड़ता है भीश्म पितामा जैसों को बाणों की सहिया पर लेटना पड़ा तो तेरा क्या होगा रे कालिया समझ में आ रही है आजामिल जैसे पापी ने भगवान का नाम जपा क्या नाम जपा जामिल ने श्रीमन नारायन बेटे को बुलाया बेटा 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 नारायन बेटे ने नहीं सुना परमपिता परमात्मा ने सुन लिया कहा जाओ मेरा भक्त पुकार रहा है लेकर आओ एक नाम के बल पर अजामिल तर गया आप भी काम करते रहो और उस नाम का आस्रे लिए रहो हे प्रभू हे श्री मन्यारायण मैं आपको कभी भूलू नहीं अजामिल जैसे पापी का उध्धार हुआ